अब सवाल महत्वपूर्ण ये हो जाता है कि ड्रग मामलों की जिस तरह से तेजी से जांच की जा रही है, इससे सुशांत मौत का मामला सामने आ जाएगा कि इस रहस्यमय मौत के पीछे की वजह क्या है। इसी पर बातचीत करने के लिए कई खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जिनका तारुफ आपसे करवा देती हूं। हमारे साथ शांतनु सेन, पूर्व ज्वाइंट डायरेक्टर cbi के जुड़ चुके हैं। सुमित चंदर वरिष्ठ वकील हमारे साथ मौजूद हैं। नसीर अब्दुल्ला साहब फिल्म अभिनेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। फैनिल उमरीगर अभिनेत्री हमारे साथ मौजूद हैं। आशीष दीक्षित वरिष्ठ वकील को भी आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और इसके अलावा हमारे साथ उमाकांत मिश्रा जी, जो कि पूर्व अतिरिक्त निदेशक हैं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। लेकिन सबसे पहले इस वक्त हमारे साथ श्रुति मोदी के वकील, श्रुति मोदी जिनको पूछताछ के लिए इस वक्त cbi की टीम ने डीआरडीओ दफ्तर बुलाया है, उनके वकील हमारे साथ Ashok Saraogi जी जुड़ चुके हैं आज तक पर लाइव, जिनको आप देख रहे हैं। अशोक जी, बहुत स्वागत है आपका आज तक पर। और मेरा पहला सवाल यही है, cbi की टीम ने श्रुति मोदी आपकी जो क्लाइंट है उनको पूछताछ के लिए बुलाया है, किस तरह से देख रहे हैं आप, और ये जो ड्रग्स कनेक्शन आपस में सामने आया है उसके बारे में हमारे दर्शकों को क्या जानकारी देंगे?
नहीं नहीं, मैं क्लैरिफाई मैं क्लैरिफाई कर दूं कि
जी सर प्लीज।
जी, मैं आपको क्लैरिफाई कर दूं कि अभी तक जो है चार बजे तक जो है उनको कोई समन्स नहीं मिले थे, तो शायद ये कहीं ना कहीं कोई गलत रिपोर्टिंग है कि उनको बुलाया गया है।
मैं इसको क्रॉस चेक करवा लेती हूं, लेकिन हमारे संवाददाता ने ग्राउंड जीरो से जो जानकारी हमें दी है, लेकिन आप कह रहे हैं तो हम इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं।
जी
अब ये जो ड्रग्स का कनेक्शन सामने आ रहा है, चूंकि एक तरफ सुशांत के रहस्यमय मौत का मामला सुलझाने में जांच एजेंसियां तमाम पूरे जद्दोजहद से लगी हुई हैं, मैं चाहती हूं विस्तार से इसके बारे में हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए। आप किस तरह से किन किन लोगों का आपने जिस व्हाट्सएप चैट का जिक्र किया हमारी इस रिपोर्ट में, उसमें आपने कहा कि सुशांत को भी पता था, रिया को भी पता था और ये बहुत कॉमन है, सभी लेते थे ड्रग्स, इस बारे में आपने जानकारी दी।
जी, देखिए, जहाँ तक ड्रग्स का सवाल है, ये फिल्म लाइन में बहुत कॉमन चीज़ है और जहाँ तक हम सिर्फ एक सुशांत के लिए उसको रिस्ट्रिक्ट करें तो ना ना सिर्फ सुशांत, रिया, बल्कि उनके परिवार को भी पता था कि ये ड्रग्स लेते हैं। उसका रीज़न ये है कि जब भी वो बाहर गए थे, दो बार बाहर गए अपने परिवार के पास, उनका जो अपना ड्राइवर जो है वो उनके साथ हमेशा गया है और वही ड्राइवर जो है उनको वो देता था ड्रग्स जो है मंगा के देता था, जिसका नाम था सोहिल सागर।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि उनके परिवार को ये चीज़ पता नहीं है कि वो ड्रग्स नहीं लेते थे, उनके परिवार को भी पता है कि वो ड्रग्स लेते थे और ड्रग्स जो है वो उनको वो ही ला के देते थे, वो ड्राइवर। एक उनका कुक जो है अशोक, वो उस ड्राइवर से कोऑर्डिनेट करता था और उनकी कंपनी देने वाले उनके दो फ्रेंड थे, जिसका एक का नाम था आयुष शर्मा और दूसरी एक फीमेल लड़की थी आनंदी।
जी।
तो ऐसा कुछ नहीं है और उनके यहाँ जब भी पार्टी होती थी तो ड्रग्स का इस्तेमाल होता था।
किस परिवार को पूरी जानकारी थी कि दरअसल ड्रग्स की पार्टी होती है घर में?
जी सुशांत की सिस्टर्स को जान, जानकारी थी, क्योंकि वो कई बार वहाँ आके रही भी हैं और उनको पूरी डिटेल पता थी कि आ, क्या हो रहा है। वो जब वहाँ बॉम्बे के बाहर गए थे, अपने घर गए थे, तो वहाँ भी ये चीज़ कंटिन्यू थी।
क्या rhea chakraborty सुशांत को फोर्स करती थी ड्रग्स के लिए?
जी
क्योंकि परिवार वालों का सीधा आरोप है कि rhea chakraborty ही वो मुजरिम हैं जिन्होंने नशे के लिए मजबूर किया सुशांत सिंह राजपूत को, पहले वो ऐसा नहीं करते थे।
नहीं, ऐसा नहीं है आ, कि रिया के कहने से ही ड्रग्स दिया गया, ऐसा मैं नहीं मानता। ये जो है रिया के कांटेक्ट में आने के पहले से ही जो है ड्रग्स का सिलसिला चालू है। तो अगर पहले से कोई सिलसिला चालू है तो ये कहना बहुत गलत होगा कि रिया ने आके सिलसिला चालू किया है या रिया की वजह से जो है ये ड्रग्स लेते थे।
सर, ये महत्वपूर्ण जानकारी आप दे रहे हैं। मैं चाहूंगी कि आप हमारे साथ बने रहें और आपने जो क्रॉस चेक करने के लिए कहा था, अपने दर्शकों के लिए हम बता दें कि श्रुति मोदी को cbi ने पूछताछ के लिए बुलाया है और वो डीआरडीओ दफ्तर में इस वक्त पहुंच चुकी हैं और तस्वीरें भी हमारे दर्शक लगातार देख रहे हैं cbi दफ्तर की।
जी।
तो मैं चाहूंगी कि आप भी एक बार क्रॉस चेक कर लें और बाकी मेहमान जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अब मैं सीधे उनका रुख करते हुए अशोक जी, बहुत।